नमस्कार साथियों, स्वागत है आपका एक सोच में। मैं हूं आपके साथ शैलोशी सिंह। एक तरफ सभी पार्टियां लोकसभा चुनावों की तैयारियों में जुटी हैं, ऐसे में देश की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी कांग्रेस के खाते फ्रीज हो जाने की खबर सामने आ रही है। कांग्रेस पार्टी की बैंक अकाउंट फ्रीज किए जाने के मामले में कांग्रेस ने अब सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया है। गुरुवार को बैंक अकाउंट्स फ्रीज करने के फैसले के विरोध में कांग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट में एक याचिका दायर की है। आज एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कांग्रेस ने नेताओं ने कहा कि वे चुनाव प्रचार के लिए अपने अकाउंट से पैसे नहीं निकाल पा रहे। कांग्रेस के पास टिकट खरीदने और अपने नेताओं की मदद करने के लिए 2 रुपए भी नहीं है। अकाउंट्स फ्रीज करने को लेकर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी ने दावा किया है कि भारत जैसे लोकतांत्रिक देश में केंद्र सरकार लोकतंत्र की हत्या कर रही है। उन्होंने कहा कि भारत दुनिया का सबसे बड़ा लोकतंत्र है, लेकिन सच्चाई ये है कि देश में लोकतंत्र ही नहीं है। राहुल गांधी ने भाजपा पर आरोप लगाते हुए कहा कि कांग्रेस पार्टी के अकाउंट्स को नहीं बल्कि लोकतंत्र को फ्रीज किया गया है। मामले को लेकर कांग्रेस और केंद्र सरकार के बीच तनाव बना हुआ है। दरअसल बात पिछले महीने की है। कांग्रेस नेता और कोषाध्यक्ष अजय माकन ने बताया कि इनकम टैक्स ने कांग्रेस के बैंक अकाउंट्स को फ्रीज कर दिया था। हालांकि विभाग का कहना था कि 2018 और 19 के लिए इनकम टैक्स दाखिल करने में कांग्रेस की तरफ से गड़बड़ी देखने को मिली है, जिसके बाद ये जुर्माना लगाया गया है। इनकम टैक्स ने आरोप लगाया है कि कांग्रेस पार्टी के ऑडिटर्स ने पैसे का दुरुपयोग किया है। Income tax department ने कांग्रेस और यूथ कांग्रेस से जुड़े चार बैंक अकाउंट्स को फ्रीज किया है। साथ ही साथ यूथ कांग्रेस और कांग्रेस पार्टी से 210 करोड़ रुपए की रिकवरी भी मांगी है। ऐसी ही और इंटरेस्टिंग खबरें जानने के लिए बने रहिए एक सोच के साथ। धन्यवाद।